हेलो, नमस्कार साच्छों नैवर्स की हारदिक सुब कामने सभी को साथ हो आज हम करेंगे नए टोपिक सुरू HCF and LCM इस टोपिक में पहला जो लेक्चर है ये दोनों कोर्स में अवलेबल रहेगा दोनों कोर्स में और साथ की साथ यूटूब चैनल पर भी पहला कोर्स कौन साथ का हरियाना CET का और दूसरा कोर्स कौन साथ का SSE Maths का दोनों में अवलेबल है सिर्फ फेस्ट लेक्चर क्योंकि उसके बाद इसका लेवल कुछ अलग हो जाता है और इसका लेवल थोड़ा अलग हो जाता है तो उसके बाद वो कोर्स को बाई कर सकता अगर उसकी इच्छा है तो तो हम लेक्चर स्टार्ट करते आज का अपना HCF और LCM के साथ तो पहला अपना HCF और LCM के साथ स्टार्ट करते हम तो यह कहां से आ गए टोपिक का नाम क्या था? HCF और LCM इसके अंदर क्या होता है? HCF क्या होता है? LCM क्या होता है? सबसे पहले तो हमें जानना यह ज़रूर होता कि HCF क्या है? LCM क्या है? तो HCF को तो बोलते हैं highest common factor. LCM को बोलते है lowest या least common multiple. ठीक है? एक साइड में HCF एक साइड में LCM. दोनों साइड से मैं क्यूशन सोल करके बताता हूँ. क्यूशन सोल करने के अपनी अलग-अलग विधिया होती है. एक गुणंद खंड विधी यानि के टुकडे करने होते हैं और इसमें भी कुछ प्रकार्श होते हैं. एक अलग से होती है HCF में कि HCF में आप difference विधी से भी सोल कर सकते हैं. HCF कि आगर मैं बात कुरू सोल करने की सबसे पहले तो है गुणंद खंड विधी. ठीक है? इसकी मैं विधियों की बात करता हूँ तो पहली कौन सी है? गुण अंतराधारित विधी. ये भी मैं सिखाऊंगा अंतराधारित. और इसमें अगर हम करते हैं तो गुणंद खंड विधी तो है एक आपकी. ठीक है? और दूसरी कौन सी विधी होती है? सभी का एक साथ. ये भी गुणंद खंड ही है. सभी का एक साथ ही गुणंद खंड करना होता है राइट सभीखा एक साथी जैसे कि मैं संख्या अगर लिखता हूँ कोई भी बारा अठारा और चोबिस निकालना है तो गुणनखंड विजी से तो क्या करेंगे आप सबसे पहले बारा को स्वल करते हैं बारा को कैसे करेंगे दो से करेंगे छे आ जाएगा फिर दो से करेंगे तीन आ जाएगा तीन से करेंगे एक आ जाएगा इसके बाद हम करते हैं अठारा को ठीक है अठारा से अगर करते हैं तो सबसे पहले दो से करेंगे तो नू आ जाएगा तीन से करेंगे तो एक आ जाएगा और उसके बाद करते हम चोबिस को ठीक है दो से करेंगे त बारा आजाएगा और फिर दो से करेंगे तो 6 आजाएगा फिर दो से करेंगे तो 3 आजाएगा और फिर 3 से करेंगे तो 2 आजाएगा इस विजी से आप सोल कर सकते हों ये बेसिक सी बात हमें बता रहा हूं को बिल्कुल सोल करके नहीं बताओंगा क्योंकि छोट-छोटी बात यहां पे 80 मिल जाता अब को 6 but estm कि आएगा अगर यही संख्या मैं ले लूँ 12 18 और 24 तो smallcontine jack और यह दौने जाएगी फिर 12 देखते हैं तो 24 बारा से ज़ती है 18 से जते हैं छोटे से छोटी आपको लग रही 72, ठीक है, 72, 72 बिल्कुल साफ साफ दिख रही है, कि 24 से जाती 18 सिर 12 से भी, तो यह आए कैसे, शोल करने का तरिक्का कुछ इस परकार, शोल तसम से पहले 2 से काउंट करते हैं, तो यहाँ 6 दूनी 12, 9 दूनी 18, और 12 दूनी 24, ठीक है, फिर 2 स यह तो ऐसे कैसे ही रहेगा, 9 ठीक है, और यह 6, ठीक है, 3 से करते हैं, 1, 3, और 2, मुल्टिपल कर देते हैं, 2 दूनी 4, 4 दिए 12, ठीक है, 12 दिए 36 और 36 दूनी 72, आप ऐसे सोल कर सकते हो, यह तो सब को पता है, लेकिन कुछ यहाँ पर क्या करना होता है, सोट कैसे निकाल सक तो बड़े वाली संख्या उठाएंगे आप, बड़े वाली संख्या का पहाड़ा देखेंगे, यानि टेबल देखेंगे, 24, 24 किस किस से जाती, 12 से तो 24 खुद भी जाती है, लेकिन 14 से नहीं जाती, 24 दूनी 48 करके देखेंगे, 48 से नहीं जाती, 24 ती 72, बहतर 18 से जाती है, ठीक है पेज का कलर गरीन कैसे हो गया भई इसके बाद क्या करते हैं भाग विधी से भाग विधी में क्या करते हैं तर जो 12 है ना 12 से 12 करते हैं को 12 कम 12 6 बच गे फिर यह से बस्ते इसको भाज़क बनाते हैं भाग फल में चेंज कर देते हैं और यह बारा आप ऐसे निकाल सकते हो ठीक है और आपके पास जीरो बच जाता है जिब जीरो बच जाता तो यह आपका अब कुष्षन पर आते हैं लेकिन कुष्षन से पहले एक बात मौन बता जेता हूँ तीसरा भाग बीडी हो गया एक अंतराधारत भी थी क्या मैं बता रहा था अंतराधार theft ठीक के अंतराधार था मिक्याथा तो पहले 12, 18 और 24 difference देखते इनका इनका difference कितना 6 इनका भी कितना अच्छ है तो कई बार तो क्या होता है कि 6 यही यह ना यही अच्छे पा जाता है क्युशन का level जैसे जैसे change होगा तो यहां से concept लगने स्टार्ट हो जाएगे वर मैं बताता चलूँगा कि कैसे कैसे आप अंतराधारित इनका अंतर करके भी आप तो कर सकते हो कई बार अन्य था यहां से जो छोटे टुगड़ा होता है उसके आप टुगड़े करके भी कर सकते हो यानि कि जादा समय बचाने से आप ऐसा सोल कर सकते हो अब यह कैसे question आएगे मैं आपको भी दिखाता हूँ क्रिश्ट के साथ आपका रूबरू करवाता हूं मिलवाता हूं फैस्ट नमर क्रिश्ट से 248 और 403 का अच्छिफ क्या होगा मैं से का मतलब है अच्छिफ क्या होगा तो अच्छिफ एक तो भाग विदी है एक गुणन दिखंड विदी है और तीसरा कॉन से था अंतराधा आधारित 248 और 403 अंतर आधारित क्या डिफ्रेंस दालते हैं तीन में से आठ गए कितने बच गए पांच यहां नो में से चार गए पांच यहां ठीक है ओनली वाले एक सो पच्पन बचे एक सो पच्पन तो यहां कोई option है यह नहीं एक सो पच्पन को आप तोड़ना स्ट किने से तोड़े सकते हैं宮 Topine he पंच तोड़े हैं कितने से तोड़ सकते हैं एक से तो भाग जातते हैं अगर मैं संख्या को टोड़ू तो पांच गुना में कितना जाएकतीं पंदरा 5 बांच कमपाश यानि की एक सो पस्पन को अगर मैं तोड़ देता हूं तो 5 गुना 31 में तोड़ दिया जटा है। अब 31 मैच करो या 5 मैच करो, अब सर्फ 5 से तो ये खुद नहीं जा सकता प्रकेवं कि दोनों में नहीं है। तो 31 है, तो 31 आपका आंसर रहे गा। अब 31 आपका आंसर हैगा 31 आप 2 से 5 से कितन से गुना करको जो आपका अलग मेंटर है पर 31 आपका HCF रहेगा तो यह आपका क्या जाता है HCF ठीक है इजी है भई आप ऐसे सोल गर सकते हो यह खास बात है क्यूशन नमबर फेकेंड प्याते हैं अब देखो 344 10 32 18 0 6 यहां से डिफरेंस निकालते हैं 4 कितने मेंसे 6 मेंसे 2 गए 4 यहां मेंसे 10 10 मेंसे 3 गए 7 और यहां मेंसे कितने 7 7 में 7 यानकि 774 और इन दोनों का डिफरेंस निकालते हैं तो 10 यानकि 12 होगे 12 मेंसे 4 गए 8 फिर यह कितने बच गए 2 12 है से ले लेंगे 12 मेंसे 4 गए 8 यहां कितने बच गए 9 9 मेंसे 3 गए 6 688 और 700 74 अब एक तो तरीका होता कि क्या इनके टूगडे किये जाए या इनका डिफरेंस निकाल दिया जाए अगर इनका में डिफरेंस निकालता हूं तो निकाले के देखो यह जाते हैं 14 14 मेंसे 8 कितने बचते हैं 14 मेंसे 8 कि 6 यहां कितने बचे फिर 6 और एक असल ले ली छोड़ा 16 मेंसे 8 कि 8 यह और कुछ बचता नहीं है अंदर कितना और कई बार ना यह जादा से जादा डिफरेंस नहीं होता ना तो दूसरा त्रिक का यहां से मैं बताऊंगा अंतर के अधार पे ही जो इसका है ना इसका है इसका टुड़ा करना स्टार्ट कर देंगे हम ठीक है एक बार दूसरे कलर से लिखते हैं हम ताकि थोड़ा सा गैप पता चलता रहे दूसरा तरिक्का मैं बताओं क्या जो 6880 ना छोटे वाली संख्या उठा ले अब छोटे वाली संख्या 6880 6880 ओप्सन देखें आप 58, 28, 20 और 60 आप भी थोड़ा सा फोकस करके चलेंगे अगर मैं इसको 2 से भाग करता हूं तो भी बहुत ज़्यादा इनके नजदिक आने वाला है नहीं दस से भाग करता हूं तो 68.8 आट है यह दस से भाग करता हूं तो तो आठ गुणा में चालिस यानिक इसके एक टुकड़ा तो यह उता है यहां पर देखो चैसी बगेरा है अगर यह आठ पर नहीं जाता नो पर नहीं जाता फिर इसको छैसे करके देखते पांच से कहीं नहीं थोड़ा सा अंदाजा सा लगाना होता है कि और फिर उसको टिक क नेक्स्ट क्यूशन पर चलते हैं यही क्यूशन है कुछ वह है बड़े से बड़ी सिंग क्या जो 324, 480, 513 को पूर्णते विभाजित कर सके सेन इसी परकार का है एक बार क्यूशन सोल करके आप बताओ मुझे सब प्रोपर है न काफी सर्दी का मौसम है भाई सर्दी की सीत लहर फिर से सुरू हो चुकी है अपना बताओ रखना यहां देखो 324 मैं सौल करके बताओं 324, 460, 460 और 513 का डिफरेंस अगर मैं बताओं तो यहां 14, 13 कितने बचते हैं 27, 13 में से 6 गए, कितने 7 यहां बचके 10, 10 में 6 गए 2, 27, राइट 27, यहां का अगर मैं डिफरेंस निकालता हूँ तो 26 में से, या 6 में से 2 गए तो, sorry 6 में से 2 नहीं, 6 में से, 6 में से 4 गए तो 2, यहां बचके कितने, 8, 8 में से 2 गए तो, 8 में से 2 गए तो 6 बचते हैं, फिर कितना है, 6, 6 में से 162, 162 वगएरा तो देखो आप, एक यह छोटे वारी सिंख्या दे जाएगा, यह बस छोटेशन आपको आदत होने चाहिए, कंसेप्ट लगाने कि आप कैसे लगा सकते हो, भाग विदी से, गुणंदखंड विदी से वगएरा तो आप सौल करी सकते हो, बाद में कोल गरते हैं, इनके पास रख तो ऐसे, ठीक है, 27, तो यह आप का अंसर क्या रहेगा, 27, ओके, नेक्ट पे जलते हैं भाई, यह रहाप का 2 बटे 3, 4 बटे 9 और 5 बटे 6 का लगुतन समाप वरते, अब ना एक बाद में बताने भूल गया था, कि फरेक्सन अधारिट क्यूशन को भी सोल करना था, पॉइंट अधारिपर बाद की सारे आ जाएंगे आगे चलके, मैं चाहता था था बीच में इनके स्टार्टिंग से उनको बेस बताएं, पर कोई बात नहीं, यह तो फरेक्सन अधारिट क्यूशन होते हैं न, दो बटे तीन और च्यार बटे नो, जैसे कि दो बटे तीन, च्यार बटे नो, पांच बटे शे, क्या निकालना है, लिए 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 तो 20 विटे 3 LCM 20 विटे 3 ये रहा 20 विटे 3 अब अगर निकालना पड़े HCF ठीक है इसी क्यूशन में अगर HCF के लिए भी बोल दे HCF के लिए बोल दे तो आपको क्या करना पड़ेगा 2 विटे 3 4 विटे 9 और 5 विटे 6 है तो ऊपर का तो निकालेंगे आप HCF और नीचे का निकालेंगे आप LCM तो ऊपर का 2 चैर पांच का चैर बड़े से बड़ा गुणनखंड जो इनको भाग कर सके बड़े से बड़ा गुणनखंड तो सर एक ही है जो इनको भाग कर सके 2055 और चोटे सेच्वोटी संख्या से विभाजिती हो चो चोटे से छोटी छोटी संख्या जो डीकॆ यहां थे कि भड़े च्छुटे से छोटी संख्या 18 जो नो से विजाएगे छै से नतीन से जाएगी तो सकते थे तो कोई डाउट है तो आप सिखस्यायूग के डाउट गुरुप पर डाल सकते हैं टेलग्राम चैनल पर आपका डाउट शॉल हो जाएगा नेक्स्ट कुशन पर चलते फिर यह रहा आपका नेक्स्ट कुश्चन यहां पर एक्षिफ निकालो एक्षिफ निकालना है तो आपको समझ में आ गया कि उपर का HCF नीचे का LCM और जब LCM निकालना है तो आपको समझ में आ गया कि उपर का LCM नीचे का HCF यानि कि जो कंडिशन बोलता है वो उपर अपलाई होगा और नीचे उससे reverse होगी दूसरी चीज़ होगी तो यहां क्या वह रखा HCF तो उपर का HCF 1, 3, 5, 6, 9 बरेशी बड़ा गुणान खंड जो दी गई संख्याओं को भाग कर सके HCF निकालना है तो सिर्फ और सिर्फ बड़े बड़ा गुणान खंड एक है ठीक है एलशे में निकालना है छोटे से छोटी संख्या जो दीगी संख्याओं से भाग जाए छोटे से छोटी तो दो बटे दो सभी से जाती है और अगर इसका बीश गुणा करूँ तो बीश दो से चार से जाएगी बट नहीं और ओप्शन में देखो ऐसा तो मुझे से भाग जा सकता ही है तो एक बटे 120 आपका आंसर हो जाएगा HCF एक बटा 120 कुछ दिक्कत नहीं है बिल्कुल सरल है बिल्कुल छोटा सा है इससे आगे अगर मैं चलूँ यह रहा क्यूशन आपका 28 और बिवारिस के LCM और HCF किस सनुपात में होंगे 28 संख्या कौन सी है 28 और बिवारिस 28 और बिवारिस तो बिवार बिवारिस दूने 84 28 और बिवारिस दूने 84 28 और बिवारिस दूने 84 28 24 तो 14 पहले लिखेंगे यह रहाच है नुपातिक, है ना, LCM और HF निकालेंगे, LCM और HF का रेशियो पूट कर देंगे, कुछ मुश्किल नहीं है, ओके? दो संख्याओं का, HCF आठ, तब निमिल खित में से कौन सी संख्या ऐसी है, जो उनका, LCM नहीं हो सकती, एक बात ध्यान रखना, कि HCF है, HCF, LCM को हमेशा काटती है, यानि भाग करती है, यानि कि LCM, HCF दवारा हमेशा विभाज्य है, LCM, HCF दवारा विभाज्य है, तो अगर यहाँ पे HCF आठ है ना, तो आठ से कटने वाली संख्या LCM होगी, आठ ते चोबिस हो सकती है, ठीक है, आठ से कटता लएश होट सकती है, आठ साथ सपन हो सकती है, और शाठ नहीं कटता, तो ये ओप्शन नहीं हो सकता, ठीक है, त LCM अपॉन, HCF, हमेशा डिवीजीबल है, अल्वेज डिवीजीबल है, LCM हमेशा HCF से भाग जाएगा, भाग जाएगा तो ये संख्या है, भाग जाती है, HCF आठ से, ये नहीं जाती, ठीक है, और ये नहीं पूछ रखा, कौन सा नहीं हो सकता, तो साठ नहीं हो सकता, पिर, किसी दूद्वाले, चलो के किसन पढ़के देखो, और स्रोलिशन भी करके बताओ, मैं से, कि आंसर आपका क्या है, ओके, बताओगे भाई, किसी दूद्वाले की एक टंकी में 55 लिटर तथा, दूसरी 45 लिटर दूद्वाले के पास दो टंकियां है, एक में 75 लिटर है, एक छोटी है, थोड़ी उसमें 45 लिटर दूद्वाले की मापे, जो दोनों टंकियों के दूद्व को पूरा-पूरा माप्स की, बड़े से बड़ा एक ओर चाहिए, मापे, जो दोनों टंकियों के दूद्व को पूरा-पूरा माप्स की, यानि कि इनका चाहिए आपको क्या HCF चाहिए HCF ठीक है HCF कैसे चाहिए सर अब यहाँ से count करते आपने बात बताई थी difference ठीक है difference तो difference तो यहाँ पर कितना आपका 25 difference तो काम नहीं करता बर छोटी-छोटी question में आप वैसे apply कर सकते हो HCF कितना था 15 15 45 difference कहां आता है चलो difference 25 कहां था 30 आता है difference अगर count करते हैं तो 5 में से 5 गए 0 और 7 में से 4 गए 30 सर 30 आया तो 30 तो option में नहीं है तो दो गुणा में अगर मैं 15 कर देता हूं दो गुणा में 15 तो कितना जाता आपका 30 यह आता है तो 15 आपका HCF हो जाएगा यह 15 आपका HCF और वैसे भी आप HCF count कर सकते थे कि बड़े से बड़े आप शिर्फ 15 ही है difference है आपका 30 30 को आपने 2 में तोड़ दिया तीन में तोड़ दिया ऐसे आप apply करके देख सकते हो राइट तो 2 में तोड़ने से 15 15 एक option में में सो जाता तक का अंसर 15 ओके नो का वह कौन सी नियूनतम संख्या है जैसे दो गुना करने पर वह बारा ठारा एक्किस और तीस से पूर्ण तभी भाज़त हो चुलो भाई नियूनतम संख्या नियूनतम का मतलब है बैई LCM निकालना है यह आपके LCM चलो LCM निकालके बताओ कि LCM बताओ निकालके LCM क्या होगा देखो एक बात और भी बताई इसने दो गुणा करने प्रलाष्ट में दो गुणा करने पर ठीक है ना तो छोटी संख्या से काम करो क्योंकि इसका दो गुणा करने पर LCM आएगा कंप्लीट है तो देखो अगर इसका मैं दो गुणा करो थे 130 इसका तो 12 ठीक है हाँ हो सकता है भाई बट यह मुझे लग रहा है चलो मैं सोल करके बताता हूँ साइदी ही आएगा LCM 12 18 21 और 30 12 18 21 तीस दो से करता हूँ एक बात मैं और बताता हूँ वाई कई बार ना क्या कर लेता है शिदा बड़े संख्या पूट कर देते कई बार गलती भी हो जाती है ऐसे जो नियम काईद कानून उससे ही ठीक होते हैं दो से करते हैं 6 आजाएगा दो से करते हैं 9 आजाएगा 21 करता नहीं है दो से करते हैं 15 आजाएगा राइट एक इस था फिर दो से करते हैं तो सिर्फ 6 जाता और नहीं जाता फिर आप कर सकते हो तीन से तीन से करते हैं तो तीन दुणा कितना होता है और तीन तीन नो तीन सा साथ ये आते हैं दो से कि अब 12 18 21 थी ठीस थे नहीं पर मैं भाण फिर से चेक कर लेता हूं दो से करते हैं छए 2 से कर लेते हैं 9 21 के से गाइस पंदरा दूने 303 से करते हैं 3 दूना 6 3 3 9 3 सते 40 3 15 15 और साथ 60 तो multiple यह हो गया और 21 गुणा में 60 मैंने 60 इसलिए क्यों क्योंकि 0 रखना आपके लिए आसान होता है तो 6 कम 6 6 दूनी 12 तो LCM आता है LCM आ गया 1260 LCM 1260 है बट इसने एक condition और लगा रखे कि किस संख्या को 2 गुणा करने पर 1260 आएंगे तो 630 को क्योंकि 630 गुणा 1260 होते हैं तो 630 आपका आंसर आएगा 630 को अगर multiple कर दें 2 से तब 1260 होता है जो कि LCM होता है तो 630 को 2 से गुणा करने पर वह संख्या पूर्ण बन जाएगी यानि कि LCM बन जाएगी छोटे से छोटी संख्या ओके चलो क्यूसा नमबर 10 सोल करके बताओ मुझे अब का अंसर क्या है यदि किसी कक्षा के विद्यार्थियों को 6 या 8 या 10 के पूरे पूरे समूँ में रखा जासके तो कक्षा के विद्यार्थियों के निमनतम संख्या 6-8-10 का LCM बताना है बताओ 6-8-10 का बता दोगे हां भाई बता पाओगे 6-8-10 का LCM जी बता देंगे 6-8-10 का तो 6-8 ले लो जी बटके 8 से नहीं जाता ठीक है 120 ले लो 120 देखते हैं 15-8 120 ठीक से भी जाता है दस से भी जाता है बस आसान है करके देख सकते हो और नहीं मर्जी है तो 6-8-10 LCM ऐसे लिख सकते हो सर 6-8-10 लिखके चलेंगे और ऐसे करते चलेंगे करते चलो मर्जी है तुम्हारी किसने रोका है बट ध्यान रखें कि थोड़ा सा प्सन पे फोकस करके चलेंगे और भाग करके देखते चलेंगे क्योंकि इस सब्सक्रवडिरू से 10 को है 10 से तो खटने वाली सारी है तो 10 तो पुसेवल करता है सभी को अब 6 पर 6 इसको भी करता है इसको भी 6 करता है अब बात आती है 8 पे आठ इसको नहीं करता तो यह हो नहीं शक्ता जिसके बाद नम्बर आता है इसका पंदराइट एक सो बीस यानि कि यह चल जाता है तो आगे आपको जाना ही नहीं है क्योंकि उसके बाद तो 240 भी है बट आगे आपको जाना ही नहीं है तो बस आपका अलशी महा गए यहाँ पर क्रेक्ट तो कि आपको अग्जाम क्रेक्ट करना है कुछ स्कूल के लिए वल पर प्रूगर के नहीं दिखाना है क्यूसे नमर 11 चारंकों की सबसे बड़ी संख्या चारंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है जो संख्या हूँ बारा अठारा और बारा अठारा एकक्ट तथा अठाइस में से प्रतेक्सरी भाजित हो तो बारा अठारा एकटिस और अठाइस का आपको लसी अम चाहिए लसीम अब इतने बड़ी संख्या तो दिक्कत देता है आठाइस 21-28 का तो comparison है साथ से कड़ते कहीं ने कहीं बड़ थोड़ी शी में इननत यहां पे करने पड़ेगी 12, 18 और कितने थे 21 और 28 2 से काट देते हैं तो 2 से कर देते हैं 2 से के 12, 2 निम्हें 18 21 और 14, 2 नि 28 फिर 2 से एक बार फिर ट्राय कर सकते हैं 21 बेशे रहेंगे और यह साथ में चेंज हो जाएगा फिर एक बार 3 से चेंज करते हैं 3 एक मतें 3 ती यह नो 3 सब पर 21 और 7 का साथ ही रहे जाएगा फिर एक बार आफ साथ से ट्राय कर सकते हो एक यह तीन ऐसे रहेगा 1 और 1 यह ऐसा ही आजाए वन वन आ जाएगा दो दूने चार चारती ये बारा ठीक है दो दूने चार चारती ये बारा और ये कितने आगे भई साती ये इक्तिस ठीक है बारा और एक्तिस का मल्टेपल करना है या फिर और आसानी से आप कौन सा मल्टेपल कर सकते हो नुटेये दूटेये दूटेये 12 बारा susa 252 आया LCM ठीक है 252 LCM आया अब जो LCM आया ना 252 इस से भाग कर देंगे 252 से किसे 252 से 252 से 4 से तो 200 गुना में 4 तो 1000 होते हैं तो ये 4 से तो जाएगा ने 3 से ही जाएगा जादा से जादा तो 3 दूना 6 और 3 पंज 15 एक हसल हो जाएगी 3 दूना 6 और 1 साथ अब घटा देंगे 9 में से 6 गए तो 3 यहां कितने बचे 9 में से 5 गए तो 4 9 में से 7 गए तो 243 बचते हैं ये 200 बावन हैं अब फिर से 9 रखते हैं अब कम से कम 10 से जाएगा तो 25 लेकिन ये 9 से जाना चाहिए क्योंकि 9 ही इसके करीब लेके जाएगा दोस्तुष्य थोड़ा से उपर ले जाता है 9 से करते हैं 9 दूनी 18 असल 1 9 5 45 और 1 40 असल 4 9 दूनी 18 और 4 12 अब घटा देते हैं एक यहां कितने बच गए 13 13 में से जनी की साथ और यहां 171 एक्स्त्र अगर इस बड़े संख्या में से 171 घटा देंगे तो आप कांसर आ जाएगा 909 909 में से 171 घटा देंगे तो आठ दो आठ नो 28 28 आप कांसर आ जाएगा 28 28 यह राप कांसर 28 28 ठीक है तो LCM निकालके और LCM से इस संख्या को भाग करेंगे 171 एक्स्ट्र अगर बसते हैं और 111 एक्स्ट्र अगर हम घटा देंगे तो आप कांसर आ जाएगा 28 28 ओके ठीक है बाई चलो नेक्स्ट वे चलते हैं यह आपका अगला कुश्ट्र है दो संख्याओं का गुणन फल देखो मापको एक नियम बताता हूँ LCFLCM में LCFLCM में LCFLCM का गुणन फल कोई भी दो संख्याओं है तो उनका गुणन फल हमेसा उनके LCFLCM के बराबर होता है फॉर्मूला क्या है पहली संख्या ठीक है पहली संख्या गुणा में दूसरी संख्या बराबर में किसके है LCF गुणा में LCM HCF गुणा में LCM दो संख्याओं का गुणन फल 1280 यानि दोनों संख्याओं का गुणन फल कितना है 1280 है HCF 8 है LCM क्या होगा दोनों संख्याओं का गुणन फल बराबर है HCF गुणा में LCM तो 1280 ठीक है और भाग में 8 LCM हो जाएगा 8 से मैं काट देता हूँ 8 है कम 8 कितने बचे गए 4, 8 से के अड़ता 40 और 0 160 यानि कि 160 आपका अंसर आना चाहिए तो यह रहापका 160 ओके ये एक नियम था कुछ मुश्किल तो नहीं है ना हाँ भाई कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो बाद में आप कमेंट कर सकते हो कोई एकत नहीं है आप कमेंट करके बता दें कि यहाँ पर समस्याई है तो आपकी समस्याई का समाधान किया जाएगा ये इससे अगला क्रिशन है क्योंकि मैं सिरफ पढ़ाने पे ज़्यादा फोकस करता हूँ कई बार क्या होता कि बच्चों के गते मुझे सर बोर हो जाते है चुठकले बदे बगर बताया अगरो यूटूब के उपर करते है ऐसे ऐसे गटना है कई बार तो मुझे ना चुठकले कम ही आते है दो संख्या हो का HCF 16, LCM 160 जदी एक संख्या 32 तो क्या दिक्कत हो गई HCF गुणा में LCM 16 गुणा में 16, बराबर है एक संख्या 32 तो गुणा में दूसरी संख्या ओके दूसरी संख्या क्या हो कि आब मुझे यकीन हैं बहुत जल्दी आप बता देंगे 16 गुणा में 160 1 संख्या 32 दूसरी क्या है तो 32 चेंज होके यहां पर या जाएगी 32 16 दूना 32 से काट देंगे पस्ती यह रहा बस दूसरी संख्या कोई दिक्कत नहीं है आसान आसान चल रहा है क्यूशन नंबर 14 संख्याओं दो संख्याओं का अलिशियम 2484 उनमें से एक संख्या तो यानि की 2484 गुणा में 34 और बराबर है 204 और गुणा में कोई भी संख्या दूसरी संख्या तो यह दूसरी संख्या हो गई और यह 204 है यहां आ जाएंगे 204 नीचे कैंसलों के राइट तो 32 से कटते हैं कि यह दो दूसरी चार और कितने पर कटते हैं भाई यह और दो दूसरी साथ साथ दूसरी चोदा साथ यह 21 पे तो नहीं कटते हैं दूसरी ना यह और यह 32 नहीं है भाई यह 32 नहीं यह 34 है एक मिन्ट के लिए 34 है मैंने 32 लिख दिये थे ठीक है तो चार शेचो के 24 दो और 6 ते ठारा यह यह जिनकि 6 पे कट जाते हैं फिर यह है ना और 6 पे अगर मैं काट देता हूं शेच्छेच्छेच्छेच्छो के 24 साथ सो चोड़ा साथ सो चोड़ा 714 ओके 714 पिकड़ जाते हैं तो ऐसे आप सोल कर सकते हो बिना टेंजन की हो गया असान इससे अगला क्यूशन दो संख्याओ का है ग्यारा एल्सिम है स्टेंटर सो यदि उन में से एक संख्या दोस्टो पीजेतर दूसरी संख्या क्या होगी तो HCF 11 है LCM 77 00 है एक संख्या 257 है तो 275 को डिरेक्ट सीथ है निचे ले आओ और यहाँ दूसरी संख्या जो हमें चाहिए वो अपने आ पा जाएगी तो यह 200-75 है झाल से कटते हैं अब ये 25 से काट देता है 25 थीए 25 थीए 25 आब कितने बच गैंपे दो फिर ओजाएंगे 20 भाग नहीं जाता है तो 25 यह 208 पर जाता है यह 308 आपका तो संख्या कौन सी है 308 इससे आगे चलते हैं अच्छा क्योशन खतम होगे तो 15 question थे यहाँ पे और कुछ basic concept भी थे और जो बच्चों ने ये class YouTube के उपर देखी है तो वो ध्यान दे कि content कैसा था और course buy करने से पहले एक बार देख ले आप अच्छे से और जो अपने उस पे class है ये app के उपर CT पे और ये अपनी है SSC Maths पे ये वाला lecture सिर्फ ये वाला lecture जो CT वालों का है वो lecture थोड़ा सा अलग रहेगा आगे और जो SSC Maths का है वो अलग रहेगा क्योंकि आगे चलके दोनों का level अलग अलग हो जाता है तो मिलेंगे हम अगले lecture में तो तब तक के लिए धन्यवात है